Dear students, I am your SS teacher Satnam Singh. Now we are going to discuss second chapter of political science, constitution design. हमने इसका जो लास्ट वीडियो है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन डिज़ाइन का जो टॉपिक था उसके बारे में डिस्कस किया था। हमने टॉपिक थे जैसे कि साउथ अफ्रीका का टॉपिक था उसके बारे में डिस्कस किया था और उसके बाद हमने साउथ अफ्रीका के बारे में डिस्कस किया कि वहाँ पे जो अपार्थाइड की <clears throat> की पॉलिसी थी तो वो एक डेंजरस थी। उसके बाद वहाँ पे रैशनल डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था और <clears throat> Nelson Mandela के लीडरशिप में वहाँ पे रेवोल्यूशन हुई और उसके बाद एक <clears throat> south Africa एक इंडिपेंडेंस कंट्री बन गया। या ये कह सकते हैं कि <clears throat> वहाँ पर जो डिस्क्रिमिनेशन था, रैशनल डिस्क्रिमिनेशन था, उसका एंड हो गया। और उसके बाद हमने <clears throat> constitution के बारे में भी डिस्कस किया कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन अगर बन जाता है तो उसके बाद वहाँ के जो पर्सन हैं, वहाँ के जो पीपल हैं, उनमें एक बिलीव या ट्रस्ट और जो उनके अंदर कोऑर्डिनेशन है उसकी जो फीलिंग आ जाती है। और उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये बताता है कि वहाँ की गवर्नमेंट कैसे होगी, कैसे काम करेगी। और उसके बाद हमने डिस्कस किया था नेक्स्ट पॉइंट की जो जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट किस प्रकार से राइट पर देगी पर्सन को, वहाँ के सिटीजन्स को, और वो किस प्रकार के राइट्स देगी और कैसे वो यूज करेंगे और किसकी लिमिटेशंस क्या होंगी। उसके बाद लास्ट था कि जो पर्सन होते हैं, पीपल हैं जो कंट्री के अंदर रह रहे हैं, वो एक अच्छी सोसाइटी का को क्रिएट करते हैं या बनाते हैं और इसके लिए उनकी जो इंस्पिरेश इंस्पिरेशन की फीलिंग है या भावना है, जो आकांक्षाएं हैं उसकी, वो एक कॉन्स्टिट्यूशन है, अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन उसके बारे में बताता है। उसके बाद हम डिस्कस कर लेते हैं जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, circumstances at that time when the making in Indian constitution की जैसे जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो उस टाइम किस प्रकार की सर्कमस्टेंसेस थी, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट क्या है कि जो इंडिया जिस टाइम ये कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन को प्रिपरेशन करने की की स्टार्टिंग की गई, या ये कह सकते हैं जब से मोतीलाल नेहरू ने स्टार्टिंग मोतीलाल नेहरू ने की थी, तो उस टाइम क्या था, इंडिया एक कॉलोनी था ब्रिटिश की। यहाँ पे इंडिया ब्रिटिश का रूल था। सेकंड होता है कि जब जैसे कि इंडिया इंडिपेंडेंस हो गया, ये, ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटिश थे इंडिया को छोड़कर चले गए, तो उस टाइम तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हुई कि जो इंडिया है, इंडिया का पार्टीशन हो गया। कौन से बेस पे? रिलीजियस बेस पे, धर्म के आधार पर। तो हिंदू जो थे उनके लिए हिंदुस्तान या इंडिया, और जो मुस्लिम थे उनके लिए पाकिस्तान बना दिया गया। तो इस प्रकार से बहुत ही ये प्रॉब्लम थी इंडिया के लिए जब इंडिपेंडेंट हुआ। तो उसके बाद है लार्ज स्केल वॉयलेंस, कि जैसे इंडिया इंडिपेंडेंट होता है और उसके बाद हिंदू मुस्लिम है उसके बीच में वॉयलेंस होती है, बहुत ज़्यादा हिंसा होती है, और इसमें less ten thousand people, lakh sorry ten lakh people के करीब वहाँ पे मारे गए। और जो मारने वाले थे उनके ऊपर कोई कार्रवाई भी नहीं कर सकता था, क्योंकि इंडिया में कोई सिस्टम नहीं था, एडमिनिस्ट्रेशन है ही नहीं था उस टाइम तक। और उसके बाद रिफ्यूजी प्रॉब्लम हुई कि जैसे कि बहुत से पर्सन थे जो इंडिया से पाकिस्तान चले गए, जो पाकिस्तान से इंडिया में आए उनको कैसे सेटल किया जाए, इसके रिगार्डिंग जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी रिफ्यूजी प्रॉब्लम थी। और उसके बाद merge of the princely states, कि इंडिया जैसे ही इंडिपेंडेंट होता है उसके बाद जो यहाँ के प्रिंसली स्टेट्स थे उनको इंडिया के अंदर मर्ज करना भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। लेकिन जो वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने बहुत अच्छे से ये काम किया और इनको ऐड कर लिया गया। लेकिन एक कश्मीर की प्रॉब्लम रह गई थी जो अब प्रेजेंट टाइम में इसे रिजॉल्व कर दिया गया है, या ये कह सकते हैं कि जो वहाँ पे आर्टिकल था उसको तोड़ दिया गया है। अब क्या है, अब इंडिया एक जो जम्मू कश्मीर है एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया और लद्दाख को भी यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। और उसके बाद इकोनॉमिकली इंडिया एक पुअर कंट्री था, यहाँ पे इकोनॉमिकली इकोनॉमिकली भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, भारत एक गरीब देश था। और उसके बाद हम डिस्कस कर लेते हैं advantage of makers of Indian constitution, कि जिस टाइम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण करना स्टार्ट किया, उसे बनाना स्टार्ट किया, तो उस टाइम कैसी कैसी प्रॉब्लम्स यहाँ पे आई। ये तो ये कि, कि इंडिया है, इंडिया को एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनाना था, कि इंडिया में हमने डेमोक्रेसी लेके आनी थी, और इसके लिए ज़रूरी था कि कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस हों या ऐसा कंट्री बनाया जाए, ऐसा एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनाया जाए जो यहाँ के जो पर्सन हैं, यहाँ के जो सिटीजन हैं, उनकी जो डिज़ायर्स हैं उनको फुलफिल फुलफिल कर सके। और इस प्रकार से इंडिया को एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनाना था। और यहाँ एक प्रॉब्लम, सेकंड प्रॉब्लम ये आ रही थी कि यहाँ पे कास्टिज्म ज़्यादा था, जो पुअर जैसे कि टू लेवल थे, हायर क्लास के पर्सन थे और लोअर क्लास के पर्सन थे, जिन्हें ये कह सकते हैं कि छुआछूत कहा जाता है, अनटचेबिलिटी थी इंडिया में काफ़ी ज़्यादा थी। और इसके रिगार्डिंग जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उनको क्या क्या एडवांटेज रहे कि जैसे कि नाइनटीन फिफ्टी नाइनटीन ट्वेंटी एट में मोतीलाल नेहरू ने और जो एट अदर कांग्रेस के लीडर्स थे उन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक ड्राफ्ट तैयार किया था। कब किया था? 1928 में। ये सबसे पहला अगर कह सकते हैं कि इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है मोतीलाल नेहरू और एट कांग्रेस लीडर्स ने तैयार किया था। और उसके बाद कराची में एक रेजोल्यूशन लाया गया इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा, जिसके द्वारा ये कहा गया कि जैसे इंडिया इंडिपेंडेंट होता है तो उसके उस टाइम किस टाइप का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा और उसकी जो बेसिक वैल्यू थी वो एक्सेप्ट कर ली गई जो लीडर्स थे वर्किंग इन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में काम करने वाले थे। तो इस प्रकार जे से एक ड्राफ्ट था, ड्राफ्ट पहले से ही तैयार किया जा चुका था कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा। तो इसके रिगार्डिंग पहले से ही काम स्टार्ट हो चुका था और जो बेसिक वैल्यू थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की वो पहले ही डिसाइड की जा चुकी थी। जब जैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन का काम स्टार्ट किया तो अच्छे से उसे बनाना शुरू हो गया। थर्ड ये है कि जो इंडियन पॉलिटिशियन थे या उस टाइम जो इंडिया जब ब्रिटिश की कॉलोनी थी उस टाइम उस टाइम जो पॉलिटिक्स में थे और उन्होंने जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन थे ब्रिटिश के द्वारा एस्टेब्लिश किए गए थे उनके बारे में वो काफ़ी उन्हें नॉलेज आ गई थी, वो फैमिलियर हो चुके थे, उन्हें पता लग गया था कि जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं कैसे काम करते हैं, किस प्रकार का सिस्टम ये इसमें होता है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1930, 1935, 1935 में जब जब इंडिया ब्रिटिश की कॉलोनी थी उस टाइम एक एक्ट 1935 लेके आ जाए लेके आए और उस जो हमारा ये 1935 एक्ट है इसमें से काफ़ी कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में डाला गया है। तो इसके बाद ये पता लग गया था क्योंकि जो 1931 एक्ट था इसमें क्या-क्या कुछ वीकनेस थी, कमजोरियाँ थी, इसके बारे में जो लीडर्स थे उनको काफ़ी से अच्छे से पता चल चुका था। उसके बाद लास्ट है कि वेरियस सिस्टम्स ऑफ वर्ल्ड, कि जो वर्ल्ड के अंदर वेरियस सिस्टम थे कि किस प्रकार के सिस्टम थे, किस टाइप की गवर्नमेंट थी जो चल रही थी, उसके बारे में भी जो जो हमारे ड्राफ्ट कमेटी के पर्सन थे या ये कह सकते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार करने वाले थे उनको काफ़ी कुछ पता था इसके बारे में भी किस प्रकार का हमने कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है। तो आ, तो फॉर एग्जांपल जैसे कि हम फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में, फ्रेंच रेवोल्यूशन से काफ़ी कुछ इंडियंस थे, उन्होंने सीखा था। और अमेरिकन जो राइट्स थे उसके बारे में काफ़ी कुछ पता रहा कि अमेरिकन, अमेरिका में कैसे प्रकार से फंडामेंटल राइट दिए गए हैं। और उसके बाद इंडियंस को जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई थी और उसके बाद वहाँ पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई थी उसके बारे में भी, सॉरी सोशलिज्म आया था उसके बारे में भी काफ़ी कुछ पता था। इस प्रकार इंडिया के जो ड्राफ्ट कमेटी थी उन्होंने यहाँ पे जो सोशल इकोनॉमिकल ऐसा सिस्टम बनाने की कोशिश की कि वहाँ पे इक्वलिटी हो, सोशल लेवल पे भी और इकोनॉमिक लेवल पे भी। सोशल के लिए जैसे डेमोक्रेटी है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में लॉ बनाए गए ताकि डिस्क्रिमिनेशन को का एंड किया जा सके। और जैसे कि इकोनॉमिक इक्वलिटी है, इकोनॉमिक इक्वलिटी के लिए यहाँ पे जो रशियन सिस्टम था उसको अडॉप्ट करने की कोशिश की गई, सोशलिज्म को अडॉप्ट करने की कोशिश की गई। तो हमारा जो ये वीडियो है यहीं पे इसका कंप्लीट करता हूँ और जो रिमेनिंग पार्ट है इस चैप्टर का नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you student.